Hi, I am Rituja, welcome to my channel Relish with Ritu. आज हम दो चटनी की रेसिपी देखने वाले हैं। फर्स्ट होगा Green Chutney, जो कि स्वाद में थोड़ा सा तीखा होगा, और दूसरा होगा इमली और खजूर का चटनी, जिसका स्वाद थोड़ा सा खट्टा मीठा होगा।
कोरिएंडर चटनी बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो है एक कप धनिया पत्ती, एक हरी मिर्च, पाँच से छः लहसुन कलियाँ, एक टीस्पून जीरा, एक टीस्पून खसखस, एक टीस्पून नमक। आइए देखते हैं इसे बनाने का प्रोसेस क्या है। हमें मिक्सर जार में लेना है धनिया पत्ती। हम इसमें डालेंगे एक हरी मिर्च, लहसुन कलियाँ, जीरा, पॉपी सीड्स, नमक और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हम इसे फाइनली ग्राइंड करेंगे। और हमारा कोरिएंडर चटनी तैयार है। Red chutney यानी कि इमली और खजूर की चटनी बनाने के लिए हमें चाहिए आधा कप इमली, आठ से दस पीसेस खजूर जिनके बीज निकाले हो, हाफ कप गुड़, हाफ कप पानी, एक टीस्पून जीरा, एक टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल, एक पिंच हींग, हाफ टी स्पून काला नमक, एक टीस्पून सौंठ और इलायची का पाउडर, एक टेबलस्पून चीनी। आइए देखते हैं इसे बनाने का प्रोसेस क्या है। अब हम एक बर्तन में लेंगे इमली। हमें इनकी रेशाई निकालने की ज़रूरत नहीं है। उसमें डाल देंगे डेट्स। अब इसमें डालेंगे गुड़ और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हम इसे कुकर में एक सीटी लगाएंगे। कुकर के बेस में लेमन स्लाइस डालने से कुकर काला नहीं होता। अब हम इसे कुकर में एक सीटी होने तक पकाएंगे और गैस हम लो से मीडियम फ्लेम पे रखेंगे।
गैस से कुकर नीचे उतार के हम इसे मिक्सर जार में निकाल लेंगे और इसे कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसे मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। अब हम इस मिक्सचर को छान लेते हैं। अब हम गरम कढ़ाई में डालेंगे ऑयल और ऑयल गरम होने के बाद हम इसमें डालेंगे जीरा। जब जीरा तड़कने लगेगा तब हम इसमें डालेंगे हींग, काला नमक, सौंठ और इलायची का पाउडर और शुगर। इन सारी चीज़ों को थोड़ी देर भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि हमारा लाल मिर्च पाउडर जल ना जाए। हम इसे तकरीबन बीस से तीस सेकेंड तक भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे ग्राइंड किया हुआ प्यूरे और उसे लो से मीडियम आंच पे बॉईल होने देंगे। जैसे ही बॉईल होने लगेगा वैसे इसमें प्यारा सा कलर दिखने लगेगा। चटनी इतना थिक हो जाने के बाद हम गैस को ऑफ कर देंगे। अगर आपको इससे ज़्यादा थिक चाहिए तो आप इसे और थोड़ी देर बॉईल कर दें। और हमारी इमली और खजूर की खट्टी मीठी चटनी तैयार है।
अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। हम फिर मिलेंगे ऐसे ही एक क्विक और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you.